Hi viewers, this is me Ribaha Imran and you are watching my YouTube channel. Viewers, एक बहुत बड़ी अचीवमेंट हमारे सामने आ रही है और वो अचीवमेंट ये है कि India की ISRO की जानिब से 36 OneWeb satellite launch की गई है। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, यूके और India की जो है एक बहुत बड़ी कोलैबोरेशन है। इस पर आज हम जो है हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं Dr Ishtiaq Ahmed साहब, उनसे आज हम जो है गुफ्तगू करेंगे कि वो India के एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पे और बहुत बड़ी कोलैबोरेशन पे इसको इस अचीवमेंट को कैसे देखते हैं। तो आइए उनकी जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं?
मेहरबानी, शुक्रिया बहुत-बहुत। I am very well, thank you. आप भी ठीक हैं, I am very hopeful. <laughs>
<laughs> बिल्कुल सर, वो तो माशाल्लाह से देख ही लग रहा है। अच्छा सर, बहुत शुक्रिया कि हमारे व्यूअर्स के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला।
ओहो!
तो आज जो मेरा जो एजेंडा है बेसिकली वो आपको पता है कि India की ISRO के हवाले से है और उन्होंने बेसिकली जो है OneWeb 36 Satellites जो है लॉन्च की हैं India की ISRO ने। क्या कहना चाहेंगे आप इस हवाले से?
देखें, India की एडवांसमेंट तो ए, स्पेस एक्सप्लोरेशन में ख़ासी आगे है। ठीक है, उनका एक प्रोजेक्ट जो फेल हो गया था अ, वो कॉस्ट इफेक्टिव बहुत था, तो लेकिन they had almost made it कि वो अ, मून पे लैंड कर जाएँ। और देखें ये मून लैंडिंग और स्पेस एक्सप्लोरेशन की तो लिमिट ही कोई नहीं है। तो इस टेक्नोलॉजी को डेवलप करते हुए टाइम लगता है, लेकिन India is one of the advanced countries in the world. देखें India एक राइजिंग पावर है। ये मान लेना हमारे लिए कोई अ, शर्म की बात नहीं होनी चाहिए। अ, ये एक फैक्ट है, फैक्ट्स को मानना जो है वहाँ से हकीकी सियासत हो सकती है।
बिल्कुल। सर, ये तो आपने बड़ी अच्छी बात की है कि उनकी इकॉनमी जो है वो वाकई ही राइजिंग पे है और काफ़ी एफर्ट भी कर रहे हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे कि चंद्रयान मिशन, जैसे अभी आपने चंद्रयान मिशन थ्री की भी बात कर ली है और इस हवाले से क्या कहेंगे कि जून में कहा यह जा रहा है कि वो भी ये अ, मतलब मुकम्मल कर लेंगे और वो भी लॉन्च कर देंगे। उसके अलावा ये 72 जो है Satellites का प्रोजेक्ट था जिसमें 36 जो है उन्होंने ऑर्बिट में भेज दी हैं और कहा यह जा रहा है कि जनवरी में ये कंप्लीट हो जाएगा हमारा ये दूसरा प्रोजेक्ट भी, मतलब उनका जो दूसरा ये प्रोजेक्ट है जनवरी में वो ये दूसरे बाकी जो रह गए वो भी कंप्लीट कर लेंगे।
प्रोजेक्ट अच्छा।
क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, कहने तो यही चाहेंगे कि इसमें कोई शक नहीं कि इंडियन जो ये है अपना इस किस्म की साइंस में डेवलपमेंट, टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट बहुत इम्प्रेसिव है और अब वो स्पेस में जा रहे हैं और इन अ बिग वे जा रहे हैं। कुछ लोगों की तनकीद है सारी स्पेस एक्सप्लोरेशन पे कि स्केर्स रिसोर्सेज़ जो हैं, बजाय अपने मुल्क की डेवलपमेंट में, गुर्बत ख़त्म करने में और जो देखें ना क्लाइमेट चेंज को टैकल करने में, इसकी बजाय ये जो मुल्क हैं अपने रिसोर्सेज़ एक वो क्या कहते हैं प्रेस्टिजियस कॉम्पिटिशन में डाल रहे हैं। ये एक उसकी क्रिटिकल पॉइंट भी हो सकता है कि does should India be doing it? I am not to जज, लेकिन मैं उनमें से हूँ जो समझते हैं कि ज़मीन पे जब अमन होगा, इंसाफ होगा, तो एक्सप्लोरेशन यू अपना स्पेस की भी करना मुनासिब है। ये एक बैलेंस तरीके से चलना चाहिए। तो ये एक तनकीद करते हुए मानना पड़ेगा कि इंडियन साइंस बहुत डेवलप हो रही है और बहुत जल्दी से हो रही है।
बिल्कुल। सर अ, हमें इस टाइम जो हमारी करंट सिचुएशन चल रही है, हमें सीखना चाहिए जिस हिसाब से मतलब वर्किंग वो लोग कर रहे हैं India की ISRO, इवन कि उन्होंने अपनी यंग यूथ को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया है ताकि वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में आगे आ सके और जिसका जो खातिर ख्वाह हमें जो नताइज हैं वो हमारे सामने हैं कि यूके बेस्ड कंपनी जो है वो India के साथ कोलेबोरेशन कर रही हैं। उनकी जो आ, मतलब Satellites हैं वो उनके ऑर्बिट के थ्रू बड़ी अच्छे एक अचीवमेंट है India की ISRO के लिए भी। तो सर क्या कहना चाहेंगे कि एक एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, हज़ार के करोड़ का प्रोजेक्ट है ये, तो आप इस हवाले से क्या सोचते हैं, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, मैंने तो कह दिया है कि जहाँ तक इंडियन एडवांसमेंट है इस टेक्नोलॉजी में, इस साइंस में, उसमें से तो हम सब इम्प्रेस्ड हैं और they are one of those जो अगर एक दफ़ा फेल हो गए हैं तो वो मून पे लैंड भी कर जाएंगे। लेकिन इतनी बड़ी रकम एक गरीब मुल्क जहाँ पे अभी तक इतनी पॉवर्टी हो, इतना क्या उसको खर्च करना चाहिए? ये एक सवाल तो मैं हमेशा करूँगा। लेकिन मेरे ज़हन में एक और भी पर्सपेक्टिव आता है कि ज़ाहिर है साइंस की डेवलपमेंट एक मुल्क की पावर भी होती है। तो अगर पाकिस्तान में मसलन अभी तक ये झगड़ा है कि ईद का चांद आज नज़र आया या नहीं आया, 29 दिन का होगा या 30 दिन का होगा, इस पे हर ईद पे और ईदों पे झगड़ा होता है। हम वहाँ पे ठहरे हुए हैं। एक ऐसा दिन अगर आए कि India और पाकिस्तान की ये जो एजेंसीज़ हैं, जो स्पेस को एक्सप्लोर कर रही हैं, इनमें कोऑपरेशन जिस दिन होगी तो उसका डायरेक्ट बेनिफिट हमारे दोनों मुल्कों बल्कि इस पूरे रीजन को होगा। तो ये भी मेरा एक पर्सपेक्टिव इस पे है।
बड़ा ही ज़बरदस्त आपने ये पॉइंट पेश किया है कि अगर दोनों मुल्कों की जो रिसर्च है वो सेम हो जाए तो काफ़ी डेवलपमेंट देखने को मिलेगी। और सर क्या कहना चाहेंगे कि आप ऋषि सुनक जी जो इंडियन ओरिजिन से ताल्लुक़ रखते हैं, वो वहाँ के जो है प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं यूके के। उसके बाद दोनों कंट्रीज़ के दरमियान क्या रिलेशंस देख रहे हैं और इस तरह की कोलैबोरेशंस और दिवाली का जो फेस्टिवल वहाँ पे चल रहा है और मैंने काफ़ी जो आर्टिकल्स पढ़े हैं उसमें कहा जा रहा है कि ये जो सरप्राइज़ था इस तरह का ISRO इसरो ने जो सरप्राइज़ दिया है दिवाली के मौके पर। और क्या कहना चाहेंगे ऋषि सुनक जी का वहाँ का प्रेसिडेंट बन जाना, प्राइम मिनिस्टर बन जाना और पूरी करंट सिचुएशन को क्या देखते हैं आने वाले टाइम में खित्ते की खित्ते में दोनों के रिलेशंस और बेहतर होते हुए नजर आ रहे हैं, क्या कहेंगे आप?
ये बत, ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि ऋषि सुनक के जो बुज़ुर्ग थे वो हमारी तरफ से वेस्ट पंजाब गुजरांवाले से गए हैं। ये खत्री जो खत्री कास्ट है अपना हिंदुओं की, जो पंजाब में, यूनाइटेड पंजाब में बिजनेस में और इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा आगे थे।
अच्छा।
तो ये खत्रियों के एक ख़ानदान से ये लड़का जो है वो अब यूके का प्राइम मिनिस्टर बन गया है। एक और इंटरेस्टिंग बात करनी चाहिए कि आज की दुनिया में नस्ल, मज़हब की बुनियाद पे आगे बढ़ने के चांस उस तरह नहीं है जब एक ज़माने में होते थे। आपकी कॉम्पिटेंस, आपकी क्वालिफ़िकेशंस की बुनियाद पे आगे बढ़ते हैं। और यूके की डेमोक्रेसी ने अगर एक immigrant Indian family, Punjabi Hindu family के लिए एक मेंबर को ये चांस दिया है, तो ये उस यूके की जमहूरियत की निशानी तो है ना कि एथ, एथ, एथनिक बुनियादों पे प्राइम मिनिस्टर नहीं बनते, रेशियल बुनियादों पे नहीं बनते, मजहबी पे नहीं बनते, बल्कि अपनी कॉम्पिटेंस पे बढ़ते हैं। वो दूसरी बात है कि सुनक इज़ वेरी कंजर्वेटिव और सियासी तौर पे वो वहाँ पे भी यूके के अंदर बहुत ये पॉवर्टी का इशू भी है। लोग कह रहे हैं जी हम तो अपना बिल नहीं दे सकते, ये जो हीटिंग की होता है, इतना बुरी हालत है यूके इकोनॉमी की। Will he be able to make a change? Let's see. लेकिन ये खुशी की बात होनी चाहिए और maybe this is the this is the decade of India to move forward. ये भी तो हो रहा है ना, चाइना जो है एशिया की नंबर वन पावर बन गई है, अब नंबर टू पावर India ने ही बनना है।
बिल्कुल।
मेरा कई दफ़ा मैं कहता हूँ अगर हम उनके साथ रहते ना तो इसी में हमारा पूरा हिस्सा होता, लेकिन चलो एक पार्टीशन हो गई, हम पाकिस्तान है वो India है। मेरी सारी कोशिश है कि इन दोनों की जो है ना नफ़रतें वो कम हों और यहाँ पे अमन हो, और हो सके तो India और पाकिस्तान कोऑपरेट करें। ऋषि सुनक का वहाँ पे आना जो है एक अलामत है कि दुनिया बदल रही है इन अ पॉजिटिव वे। क्या वहाँ पे वो जो एक बैड इकोनॉमी है, उसको हैंडल कर सकेंगे या नहीं, आई वुड नॉट नो। लेकिन अगर दिवाली पे उनको प्राइम मिनिस्टर बनाया तो ये खुशी की बात है। वेरी गुड, एक्सीलेंट। और मैं तो I am very I am very happy कि ये पंजाबी हैं और वेस्ट पंजाब से, गुजरांवाले से ये खानदान है।
बिल्कुल।
ये मैंने पूरा चेक कर लिया है कि ये कौन लोग हैं।
तो सर ये तो एक ओवरऑल खित्ते के लिए बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है कि हम देखते हैं कि India हम हर अ, मतलब डेवलपमेंट में आगे जा रहा है, हर फील्ड में हम देखते हैं वो बहुत फोकस कर रहा है।
तो
इसके पीछे क्या वजूहात हैं कि India का जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है वो आज की डेट में जो है वो वर्ल्ड को मतलब बीट करने की वाली साइड पे आता जा रहा है और कोशिश कर रहा है कि वो और मज़ीद स्ट्रांग होता जाए और जिसके लिए वो वर्किंग कर रहे हैं। और आने वाले, कल मैंने एक इंटरव्यू भी किया था और उन्होंने भी मुझे यही कहा कि आने वाले दस साल में जो है वो चाइना तक जो है वो जाने की कोशिश में है India. और क्या कहना चाहेंगे कि क्या इसके पीछे रीजंस हैं कि India इतना आज की डेट में रिसर्च एंड डेवलपमेंट में वर्किंग कर रहा है, इसके पीछे क्या फैक्टर्स देखते हैं आप?
देखें, अगर आप हकीकत माने तो जो मॉडर्न पीरियड की स्टेट जो है वो सेकुलर होनी चाहिए, वो साइंस पे बेस्ड होनी चाहिए उसकी पॉलिसीज। और India ने जवाहरलाल नेहरू के दौर में आईटीज एस्टेब्लिश की, हाँ, साइंस को बहुत तरक्की दी। अगर आप देखें तो ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे इंडियाज़ फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर, और जवाहरलाल नेहरू दोनों ने मिलके ये ग्रैंड प्रोजेक्ट्स बनाए थे साइंटिफिक डेवलपमेंट के, रैशनल एजुकेशन। रैशनल एजुकेशन से क्या मुराद है? अकल की बुनियाद पे एजुकेशन।
हम्म।
उसके साथ साथ ठीक है, वो एक सोशलिस्ट मॉडल था जो इतना कामयाब शायद दुनियावी लिहाज से नहीं था, लेकिन गुर्बत को टैकल करना, इस किस्म के इशू नेहरूवियन स्टेट का हिस्सा था। बाद में तब्दीलियां आई, उन्होंने अपनी इकॉनमी को भी मॉडर्नाइज कर दिया, ओपन कर दिया। और देखें, पार्टीशन से पहले भी India के अंदर एक इंडस्ट्रियल क्लास जो है, टाटास, बिरलास, ये सारे पहले से एस्टेब्लिश थे। तो उनकी अपनी एक नेशनल बुर्जुआजी यानी अपनी मुल्की एक इंडस्ट्रियल क्लास पहले से एग्जिस्ट करती थी। हमने एक आइडियोलॉजिकल स्टेट बना ली और आइडियोलॉजिकल स्टेट में इस किस्म की, और वो भी बनाई जो सातवीं सदी की वैल्यूज़ को आइडियल बना के तो 21वीं सदी में अपना एक रास्ता ढूंढ रही है।
बिल्कुल।
I think that is a lost case.
बिल्कुल।
अगर हम उसको बंद कर दें और हम भी इक्कीस सदी के जो तकाजे हैं उनके मुताबिक पाकिस्तान को डेवलप करना चाहें तो दैट इज़ पॉसिबल, ये मैं कहूँगा।
सर, अब ये जैसे आपने कम, बड़ी बड़ी कंपनीज का नाम लिया, अब हम देखते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा, जब पार्टीशन हुई उससे पहले जो है महिंद्रा एंड मोहम्मद थी, तो मतलब उसके पार्टीशन के बाद से जो है वो ये सेपरेशन हो गई और आज महिंद्रा एंड महिंद्रा वो है वो कहाँ पर पहुंच चुकी है।
अरे लाहौर के थे। मलिक गुलाम मोहम्मद जो पाकिस्तान के गवर्नर जनरल बने। पता है आपको?
अच्छा।
कक्के ख़ानदान है, ये कक्के ज़ई ख़ानदान है अपना लाहौर की अ, अंदर का।
जी बिल्कुल।
Malik Ghulam Mohammad was Pakistan I think second Governor General after Quaid Azam Mohammad Ali Jinnah. तो वो और ये महिंद्रा महिंद्रा फैमिली भी लाहौर की है, ये इन दोनों की कंपनी एस्टेब्लिश हुई थी।
हम्म,
मलिक गुलाम मोहम्मद के ख़ानदान और वो सारा ख़त्म हो गया, महिंद्रा आगे निकल गए, क्योंकि आपने ये पार्टीशन करवा के अपने लिए एक मसला तो खड़ा कर दिया है ना, अब आगे बढ़ने के लिए आपको पूरा स्कोप था, आप आगे जो नहीं बढ़े क्योंकि आपने और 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 आइडियोलॉजी को अपने आप पे डाल लिया है और वो आइडियोलॉजी जो है आपको रोक रही है आगे बढ़ने से, वरना इंडिविजुअली पाकिस्तानी स्टूडेंट, लड़कियां, लड़के वो किसी से कम नहीं है।
बिल्कुल।
जब मैं उनको यूनिवर्सिटीज़ में देखता हूँ, उनको चांस मिले, they do very well. लेकिन India में पहले से ही साइंस पे, टेक्नोलॉजी पे, रैशनल एजुकेशन पे ज़ोर था। उसको लेके फिर उनकी इंडस्ट्रियल पॉलिसीज़ चेंज हुई, बिज़नेस एथिक्स चेंज हुई और वो आगे निकल गए हैं। बहुत बड़ी इकॉनमी तो है ना, इतनी बड़ी मार्केट है, 1.3 1.4 बिलियन की मार्केट, तो वो इंटरनली भी वो अपने आप को बहुत आगे ले जा सकते हैं। हमने जो हरकतें की हैं, अपना मुल्क तुड़वा दिया, ये कर दिया, कभी बलोचों से झगड़ा, कभी ये झगड़ा, वो झगड़ा और वो इंडियन कश्मीर में भी बड़ी डेवलपमेंट कर रहे हैं बाय the way India.
बिल्कुल।
ये आप भी जानती हैं और मैं भी जानता हूँ।
ऐसे
तो वो they they are the success story, simple as that और उनको मुबारकबाद हो।
बिल्कुल सर। हम्म, बिल्कुल सर, आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है कि जैसे आपको पता है कि पाकिस्तान और ISRO, पाकिस्तान की जो सुपारको है, India की ISRO है, कंपैरिजन किया जाए तो पाकिस्तान की जो सुपारको है वो बनी तो India की ISRO से बहुत पहले, लेकिन कहा यह जाता है कि आज से वो 45 ईयर पीछे रह चुकी है हमारी सुपारको। क्या कहना चाहेंगे आप इस हवाले से कि हम क्यों नहीं वर्किंग कर पा रहे?
मैं वो उसकी वजह है ना कि हमने प्रायोरिटीज़ ही अपनी गलत रखी हैं।
हम्म।
हमने 4 जंगें India से कर लीं, हाँ जी, कश्मीर के सिलसिले में और कश्मीर को लूज़ हमने खुद किया है। मैंने बताया भी अपनी, अगर आप मेरी पता किताब पढ़े ना, Jinnah His Successes, Failures and Role in History, उसमें बिल्कुल क्लियरली और पाकिस्तान द गैरिज़न स्टेट में मैंने बताया है कि अगर हम ये पंगा ना ना लेते कश्मीर में मुजाहिदीन भेजने का 1947 में, तो कश्मीर स्टेट इंडिपेंडेंट होने के बावजूद पाकिस्तान की तरफ झुकती या वो अल्टीमेटली पाकिस्तान के साथ और India के साथ कुछ और रिलेशनशिप हो जाते। उस झगड़े के बाद भी लॉस्ट कश्मीर आ, थ्री अपना थ्री टू थर्ड्स उनके पास है, वन थर्ड शायद हमारे पास है। तो बस यही है अब हकीकत, what can we do, क्या किया जाए? लेकिन अभी भी चेंज आ सकता है अगर हमारी रूलिंग क्लास है ना, उसको अकल आ जाए कि India के साथ हर जगह पे टक्कर लेना जो है ना, वो काउंटर प्रोडक्टिव है। It's time to bury the hatchet. 75 साल is enough to try that sort of policy. एक नया दौर शुरू करें। कोई मैं नहीं देखता कि India चाहता है पाकिस्तान वापस India का हिस्सा हो जाए, not at all. तो आप अपने मुल्क को सुधारें, अपनी प्रायोरिटीज़ ठीक करें। अब ये झगड़ा जो हो रहा है इमरान खान के इर्द-गिर्द और ये और वो, ये एक और मुसीबत खड़ी हो गई है। इसमें India को ब्लेम करना, कभी अमेरिका को ब्लेम करना, कभी इज़राइल को ब्लेम करना, दुनिया में एक मज़ाक बन गया है कि ये what sort of people are these.
ऐसे ही।
हाँ।
बिल्कुल। तो सर अ, बड़ा ही अच्छा लगता है, मैं अ, कश्मीर इशू के हवाले से भी एक अलग जो है वो एक कवर करना चाह रही थी, जिस तरह
ज़रूर, ज़रूर, जब चाहें आप कर लें, ठीक है? ओके।
ठीक है, बिल्कुल। आपने टाइम निकाला, उम्मीद करती हूँ कि प्रोग्राम सबको बेहद पसंद आया होगा। इस तरह के मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए देखते रहिए मेरा YouTube channel. Thank you so much.
All the best.